हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। व्यूवर्स, अगर आपका बजट पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर पचहत्तर हज़ार रुपये की प्राइस और आप इस प्राइस में कोई अच्छा सा Realme ब्रांड का स्मार्टफोन बाय करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया है Top Best Realme के स्मार्टफोन जो कि आपको पंद्रह हज़ार से लेकर पचहत्तर हज़ार रुपये की प्राइस में मिल जाते हैं। ये कौन से स्मार्टफोन है, इनकी प्राइस और स्पेसिस क्या है, ये जानने के लिए हमारी आज की इस वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने रखा है Realme का Realme Narzo 50i। इस स्मार्टफोन में आपको 6.5 inch IPS LCD display 720p resolution के साथ बैक साइड में सिंगल कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसके साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 5 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। अगर इस स्मार्टफोन के साथ बॉक्स पैक ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 11 के साथ यूएल गो देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको सीपीयू ऑक्टा कोर के साथ जीपीयू IMG 8322 देखने को मिल जाता है। इस स्मार्टफोन नहीं देखने को मिलता, लेकिन ये स्मार्टफोन आपको 5000 मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट इस वक्त पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से इक्कीस हज़ार रुपये में मिल जाता है। नंबर पे हमने जो स्मार्टफोन रखा है वो है Realme का Realme Narzo 30A। इस स्मार्टफोन में आपको 6.5 inch IPS LCD display के साथ बैक साइड में डुअल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसका primary sensor 30 megapixel depth sensor देखने को मिल जाते हैं। इस स्मार्टफोन के साथ आप video recording full H D ten eighty P thirty F P S तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। अगर इस स्मार्टफोन में ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको बॉक्स पैक एंड्रॉइड 10 के साथ Realme UL update देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपको प्रोसेसर गेमिंग देखने को मिल जाता है जो कि MediaTek Helio G eighty five है, G P Mali G fifty M C two के साथ। और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर रियर माउंटेड देखने को मिल जाता है। छः हज़ार मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग टाइप सी के साथ देखने को मिल जाती है। अगर आप इस स्मार्टफोन की चार जी बी चौंसठ जी बी वाले वेरिएंट को इस वक्त पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से परचेस करते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये में मिल जाता है। इसके बाद हमने रखा है Realme का Realme C21Y। इस स्मार्टफोन में आपको 6.5 inch H D plus I P S L C D display के साथ बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसका प्राइमरी सेंसर 30 मेगापिक्सल का है, 2 मेगापिक्सल मैक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है 2 मेगापिक्सल डैप सेंसर के साथ। आप इस स्मार्टफोन के कैमरास के साथ वीडियो रिकॉर्डिंग 1080p 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 5 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। अगर इस स्मार्टफोन के ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 11 देखने को मिल जाता है Realme UL update के साथ और यहाँ पे आपको processor U N I S O C T six ten देखने को मिल जाता है G P Mali G fifty two के साथ और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर रियर माउंटेड देखने को मिल जाता है फाइव थाउजेंड मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ। अगर आप इस स्मार्टफोन के चार जी बी चौंसठ जी बी वाले वेरिएंट को इस वक्त पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से परचेस करते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये में मिल जाता है। इसके बाद हमने रखा है Realme का Realme C11 2021। इस स्मार्टफोन में आपको 6.52 inch IPS LCD display के साथ बैक साइड में सिंगल 8 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिल जाता है, जिसके साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग 1080p 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 5 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको chipset U N I S O C S C nine eight six three A देखने को मिल जाता है G P U power V R के साथ। और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता। पाँच हज़ार मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ 10 वाट की चार्जिंग देखने को मिल जाती है। अगर आप इस स्मार्टफोन के चार जी बी चौंसठ जी बी वाले वेरिएंट को इस वक्त पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से परचेस करते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको छब्बीस हज़ार रुपये में मिल जाता है।
इसके बाद हमने रखा है Realme का Realme C25s। इस स्मार्टफोन में आपको 6.5 inch H D plus I P S L C D display के साथ बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसका प्राइमरी सेंसर 48 मेगापिक्सल का है, 2 megapixel black and white sensor के साथ 2 मेगापिक्सल मैक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है। और इन कैमरास के साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग 1080p 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। अगर इस स्मार्टफोन के ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 11 के साथ Realme UL 2.0 update देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको चिपसेट मीडियाटेक का हीलियो जी एटी फाइव देखने को मिल जाता है, G P Mali G fifty two के साथ। और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर रियर माउंटेड देखने को मिल जाता है। 6000 मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ 18 वाट चार्जिंग साथ में देखने को मिल जाती है। अगर आप इस स्मार्टफोन के चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट को पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से परचेस करना चाहते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको इस वक्त चौंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है। इसके बाद हमने रखा है Realme का Realme C35। इस स्मार्टफोन में आपको 6.6 inch H D plus I P S L C D display के साथ बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसका प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है, 2 मेगापिक्सल मैक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है, 2 मेगापिक्सल डैप सेंसर के साथ। और इस स्मार्टफोन के कैमरास के साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग 1080p 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 8 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। अगर इस स्मार्टफोन के ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 11 के साथ Realme UL 2.0 update देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको processor U N I S O C T six T six one six देखने को मिल जाता है, G P Mali G fifty seven के साथ 5000 मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ 18 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। और इस स्मार्टफोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर साइड माउंटेड देखने को मिल जाता है। अगर आप इस स्मार्टफोन के चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट को पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से परचेस करना चाहते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको इस वक्त अड़तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है। इसके बाद हमने रखा है Realme का Realme 9i। इस स्मार्टफोन में आपको 6.6 inch full H D I P S L C D display के साथ 19 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला पैनल देखने को मिल जाता है। और बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसका प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल है का है, plus 2 megapixel macro sensor देखने को मिल जाता है 2 मेगापिक्सल डैप सेंसर के साथ। और इस स्मार्टफोन के कैमरास के साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग 1080p 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 60 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। अगर इस स्मार्टफोन के बॉक्स पैक ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 11 के साथ Realme UL 2.0 देखने को, यहाँ पे आपको प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 680 देखने को मिल जाता है, जो कि 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, GPU Adreno 610 के साथ। यहाँ पे आपको इसका एक और कॉन्स बता दूं कि यहाँ पे आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाता है, फिंगरप्रिंट सेंसर साइड माउंटेड देखने को मिल जाता है, 5000 मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ 33 वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। अगर आप इस स्मार्टफोन के छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट को पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से इस वक्त परचेस करते हैं, फोन आपको इस वक्त बयालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है। इसके बाद हमने रखा है Realme का Realme GT Master Edition। इस स्मार्टफोन में आपको 6.4 इंच सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला पैनल देखने को मिल जाता है। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसका प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है, 8 megapixel ultra wide plus 2 megapixel macro sensor देखने को मिल जाता है। और इस स्मार्टफोन के कैमरास के साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग 4K 30 FPS जबकि जायरो स्टेबल मोड के साथ ten eighty P thirty slash sixty F P S तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर इस स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरा की बात करें तो यहाँ पे आपको 32 मेगापिक्सल देखने को मिल जाती है। यहाँ पे अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉयड वर्जन 11 के साथ Realme U L two point zero update देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको चिपसेट स्नैपड्रैगन 778G देखने को मिल जाता है, जो कि एक 5G chipset है, जो कि 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ट है। यहाँ पे आपको fingerprint sensor under display optical देखने को मिल जाता है। चार हज़ार तीन सौ मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ पैंसठ वाट की फास्ट चार्जिंग ये स्मार्टफोन सपोर्ट करता है। अगर आप इस स्मार्टफोन की आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट को इस वक्त पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से परचेस करते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको उनसठ हज़ार पाँच सौ रुपये में मिल जाता है। बाद हमने रखा है Realme का Realme 9 4G। इस स्मार्टफोन में आपको 6.4 इंच सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ 19 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला पैनल देखने को मिल जाता है। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसका प्राइमरी सेंसर 108 मेगापिक्सल का है, 8 megapixel ultra wide plus 2 megapixel macro sensor के साथ। इस स्मार्टफोन के कैमरास के साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग 1080p 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 60 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। अगर इस स्मार्टफोन में ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 12 के साथ Realme UL 3.0 update देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 680 देखने को मिल जाता है, जो कि 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, जीपीयू एड्रीनो 610 के साथ। इस स्मार्टफोन में आपको fingerprint sensor under display optical देखने को मिल जाता है। 5000 मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ 33 वाट की फास्ट चार्जिंग टाइप की सी के साथ सपोर्ट करता है। अगर आप इस स्मार्टफोन की आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट को पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट से परचेस करना चाहते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको इस वक्त इकसठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है। आज का हमारा आखिरी प्राइस लिस्ट है Realme का Realme 9pro+। इस स्मार्टफोन में आपको 6.4 इंच सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ 19 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला पैनल देखने को मिल जाता है। प्रोटेक्शन कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 के साथ और का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसका प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है, 8 megapixel ultra wide plus 2 megapixel macro sensor के साथ। और इस स्मार्टफोन के कैमरास के साथ आप वीडियो रिकॉर्डिंग 4K 30 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सेल्फी कैमरा 60 मेगापिक्सल देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 11 12 अपडेट देखने को मिल जाती है बॉक्स पैक के साथ Realme UL 3.0 के साथ। और यहाँ पे आपको चिपसेट मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 देखने को मिल जाता है, जो कि एक 5G chipset है। और इस स्मार्टफोन में आपको fingerprint sensor under display optical देखने को मिल जाता है। 4500 मिली एम्पेयर बड़ी बैटरी के साथ ये स्मार्टफोन आपको 60 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। अगर आप इस स्मार्टफोन के आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट को पाकिस्तान की ऑफलाइन मार्केट में इस वक्त परचेस करते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको उन्नासी हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है। सो गाइज आई होप कि आज की हमारी प्राइस लिस्ट आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.